Everyone, this is Advocate Arpita Shukla. Welcome you all to your own channel Target for IQ. हम स्टार्ट करेंगे आज करंट अफेयर्स में पर्सन इन न्यूज़ से। देखिए पर्सन इन न्यूज़ मेंस में काफ़ी बार पूछा जाता है और प्री में भी पूछा जाता है। तो आप प्लीज़ इसके जो हमें पॉइंट्स बताऊँगी उसको आप नोट भी करती जाइएगा अपनी कॉपी में। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हम बात करते हैं संजय दत्त से। देखिए, अरुणाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने संजय दत्त को अम्बेसडर अपॉइंट किया है। संजय दत्त प्रमोट करेंगे अरुणाचल प्रदेश के टूरिज़्म को, कुजीन को और अवेयरनेस स्प्रेडनेस करेंगे। मतलब कि जो भी अरुणाचल प्रदेश में सोशल इश्यूज होंगे, उनको, उनके प्रति अवेयरनेस पर फैलाएँगे। अब हम अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल की बात करते हैं तो अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर। वहाँ के अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर है पेमा खांडू। और ऑफिशियल एनिमल की बात करें अरुणाचल प्रदेश की तो है गायल और ऑफिशियल बर्ड है हमारी ग्रेट हॉर्न बिल। ठीक है, देखिए इंपॉर्टेंट है तो इसमें तो इसको ज़रूर अपनी कॉपी में ज़रूर लिखिएगा। हमने क्या क्या देखा, संजय दत्त क्या करेंगे, वो टूरिज्म को प्रमोट करेंगे, क्यूजिन को प्रमोट करेंगे और अरुणाचल प्रदेश प्रदेश स्टेट में जो भी सोशल इश्यूज है उसको उसके अवेयरनेस फैलाएँगे। और इनको अरुणाचल प्रदेश ने क्या करा है, अम्बेसडर नियुक्त किया है। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। हम बात करेंगे अब संजीव कौशल जी की। ठीक है, जो संजीव कौशल आईएएस, ये आईएएस थे, आईएएस, इन्हें हरियाणा के न्यू चीफ सेक्रेटरी अपॉइंट किया गया है। ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है कि जो संजीव कौशल है वो कौन से स्टेट के न्यू चीफ सेक्रेटरी हैं, वो हरियाणा के। और एक क्वेश्चन दूसरा बनता है, हरियाणा के न्यू चीफ सेक्रेटरी कौन है, संजीव कौशल है। ठीक है, और ये विजय वर्धन जी के रिटायरमेंट के बाद इनको अपॉइंट किया गया है। ये हर, यहाँ के हरियाणा के सीएम कौन है, मनोहर लाल खट्टर जी हैं। और ये क्या है, मनोहर लाल खट्टर जी के फिफ्थ चीफ सेक्रेटरी हैं। ठीक है, कौन से नंबर के, पांचवें सेक्रेटरी हैं। ठीक है, अब देखिए हम बात करेंगे संबित पात्रा जी की बात करते हैं। देखिए संबित पात्रा की बात करेंगे, इन्हें इंडिया टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का न्यू चेयरमैन अपॉइंट किया है। क्वेश्चन आएगा कि इंडिया टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के न्यू चेयरमैन कौन है, संबित पात्रा जी हैं। और ये कॉरपोरेशन फाउंड हुई थी फर्स्ट अक्टूबर 1966 में फाउंड हुई थी ये। और इसका जो हेड ऑफिस है ये कहाँ है हमारा, न्यू दिल्ली में। हमारा India tourism development corporation first October 1966 में फाउंड की गई थी और हेडक्वार्टर यहाँ इसका नई दिल्ली में है। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। अब हम बात करेंगे प्रवीण सिन्हा जी के बारे में। ठीक है, ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि अभी क्या होता है, इंटरपोल की एक न्यू कमेटी बनाई गई थी जिसके इंटरपोल के एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर इलेक्ट किए गए हैं। किसको किया गया है, प्रवीण सिन्हा जी को इलेक्ट किया गया है। और इस साल एटी नाइन्थ इंटरपोल मीटिंग हुई थी। ठीक है, क्या हुई थी, एटी नाइन्थ इंटरपोल मीटिंग की हुई थी। और ये कहाँ हुई थी, इस्तानबुल में हुई थी, इस्तानबुल टर्की में।
और देखिए बात करें अगर ट्वेंटी टू की बात करें, अब 2022 में ये जो मीटिंग होगी इंटरपोल मीटिंग, ये होगी हमारी दिल्ली में होगी, न्यू दिल्ली में होगी। जो हमारी नाइन्टीथ नाइन्टीथ इंटरपोल मीटिंग हमारी कहाँ होगी? न्यू दिल्ली में, इंडिया में, न्यू दिल्ली में। और एट्टी नाइन्थ कहाँ हुई है? हमारी टर्की में हुआ है, इस्तानबुल में। देखिए और अब हम इसमें बात करें न्यू जो हमारे अहमद नसर अहमद नसर अली रासी जी हैं, अहमद अहमद नसर अली रायसी जी, ये क्या है? ये यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के हैं और इनको इलेक्ट किया गया है इंटरपोल के न्यू प्रेसिडेंट के तौर पे, ठीक है। तो ये क्या है, इंटरपोल के न्यू प्रेसिडेंट कौन है हमारे? अहमद नसर अली रायसी जी हैं। इंटरपोल के हम हेड ऑफिस की बात करें तो इंटरपोल का हेड ऑफिस है वो हमारा कहाँ है? फ्रांस के लियोन में, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है कि इंटरपोल का हेड ऑफिस कहाँ है, तो ये हमारा फ्रांस के लियोन में है, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। अब हम बात करेंगे धनुष की। देखिए धनुष जो है एक ये साउथ इंडियन एक्टर है और इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है असुरन के लिए, ठीक है। कौन सी मूवी के लिए? असुरन के लिए मिला है at six brick film festival में, ठीक है। क्या है सिक्स ब्रिक फिल्म फेस्टिवल में क्या असुरन को अवार्ड मिला है? देखिए हमारा आईआईएफ का गोवा में हमारा क्या हुआ था, इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल गोवा में जो हुआ हमारा हुआ था इंडियन फिल्म फेस्टिवल, उसकी जो एंडिंग सेरेमनी थी उसके दिन ये six brick film festival organise हुआ था, ठीक है। जब हमारा एफ गोवा गोवा में क्या हुआ था, हमारी उसकी एंडिंग सेरेमनी थी, उस दिन ये six brick film festival organise किया गया था। नेक्स्ट बात करेंगे हम विवेक जौहरी जी की। देखिए अभी ये न्यूज़ में थे क्योंकि इनको अपॉइंट किया गया है सीबीआईसी का न्यू चेयरमैन। किसका? सीबीआईसी का, central board of indirect taxes and custom का न्यू चेयरमैन की बात करें कौन है? विवेक जौहरी जी है, जिसे शॉर्ट फॉर्म में central board of indirect taxes and custom का शॉर्ट फॉर्म है सीबीआईसी। देखिए ये क्या है, एब्रीवेशन के लिए भी काम आता है, तो इसको मार्क कर लीजिएगा कि सीबीआईसी की फुल फॉर्म क्या है, central board of indirect taxes and customs. Next हम बात करेंगे अंजू बेबी जॉर्ज की। किसकी? अंजू बेबी जॉर्ज की बात करेंगे। देखिए वर्ल्ड एथलीट एथलेटिक्स अवार्ड 2021 अभी हाल में ही अनाउंस किया गया है, जिसमें women of the year award हमारे इंडिया की अंजू बॉबी जॉर्ज को दिया गया है, ठीक है। किसको दिया गया है? अंजू बॉबी जॉर्ज को दिया गया है, women of the year award दिया गया है, और किसमें? वर्ल्ड एथलेटिक्स अवार्ड 2021 में। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं गीता गोपीनाथ। अब हम बात करते हैं गीता गोपीनाथन जी की, ठीक है। किसकी? गीता गोपीनाथन जी की। देखिए जो गीता गोपीनाथ हैं वो आईएमएफ की क्या थी? चीफ इकोनॉमिस्ट थी। आईएमएफ की कौन थी? चीफ इकोनॉमिस्ट थी।
अब इन्हें क्या किया, इन्हें प्रमोट कर दिया गया है। अभी आईएमएफ की फर्स्ट डिप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया है, जो आईएमएफ की सेकंड रैंक ऑफिशियल होंगी, ठीक है। कौन होंगी सेकंड रैंक ऑफिशियल, कौन होंगी आईएमएफ की? गीता गोपीनाथ होंगी। देखिए हम थोड़ा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की बात करते हैं। आईएमएफ की फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। अब इसकी हम अगर हेडक्वार्टर की बात करें तो हेडक्वार्टर यहाँ इसका क्या है? वॉशिंगटन डीसी यूएसए में। और इसका फॉर्मेशन की बात करेंगे तो इस, ये फॉर्म हुआ था 27 दिसंबर 1945 में, ठीक है। कि क्या हुआ था, इसकी जो मेंबरशिप थी, और मेंबरशिप की बात करें इसमें टोटल 190 कंट्रीज है मेंबरशिप के तौर पे। और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर की बात करेंगे तो मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? क्रिस्टलिना जॉर्जिया, जॉर्जिया, ठीक है। तो हमने क्या क्या देखा इसमें, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की जो अब पहले गीता गोपीनाथ क्या थी, चीफ इकोनॉमिस्ट थी, बट अब क्या उन्हें प्रमोट करके डिप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया है, जो आईएमएफ की सेकंड रैंक ऑफिशियल होंगी। और इंटरनेशनल आईएमएफ की फुल फॉर्म है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएसए में। फॉर्मेशन इसका 27 दिसंबर 1945 में हुआ था। और इसकी टोटल इसकी मेंबरशिप कितनी, टोटल कंट्रीज 190 190 कंट्रीज है। और managing director international monetary fund के मैनेजिंग डायरेक्टर है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। देखिए इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में कहीं क्वेश्चन आ सकता है। देखिए यूपी में काफ़ी बार पूछा गया है कि आप इस स्कीम के बारे में बताइए, और ये जो है ये आईएमएफ दे दिया था, आईएमएफ के बारे में पूछा गया था कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, इसके बारे में थोड़ी नॉलेज ले ली थी, तो इसको प्लीज़ आप अपनी बुक में नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए हम नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे अजय भूषण पांडे जी की, ठीक है, अजय भूषण पांडे जी की। देखिए अजय भूषण पांडे जी ये अभी न्यूज़ में रिसेंट थे क्योंकि गवर्नमेंट ने एक पैनल बनाया है और ये पैनल वापस से रिविज-, रिविजिट करेगा क्राइटेरिया ऑफ ईडब्ल्यूएस की, ठीक है, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन कैटेगरीज को रिविजिट करेगा। और इसमें क्या था, देखिए because सुप्रीम कोर्ट में इसे चैलेंज किया गया था ईडब्ल्यूएस की जो 10% रिजर्वेशन कोटा की नीट एडमिशन के लिए किया गया था। जो आर्टिकल 15 के अकॉर्डिंग हमने जो हमारा आर्टिकल 15 में था उसमें ईडब्ल्यूएस को 10% रिजर्वेशन दिया था, तो उसको प्रीविजिट करने के लिए एक कमेटी बनाई गई है by the ministry of social justice and empowerment. किसके द्वारा? By the ministry of social justice and empowerment.
और उस पर्सन, उस कमेटी में तीन पर्सन्स होंगे। कितने? थ्री पर्सन होंगे। और वो जो तीन मेंबर की कमेटी है उसके हेड होंगे अजय भूषण पांडे जी। देखिए हमने क्या देखा, हमने देखा इसमें जो अजय भूषण पांडे जी होंगे, ये एक कमेटी बनाई गई है। किसके लिए बनाया गया? पैनल बनाया गया। ये पैनल वापस से रिविजिट करेगा इकोनॉमिक वीकर सेक्शन क्राइटेरिया पे, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट में जो क्या था, जो नीट से रिलेटेड एडमिशन था, ई डब्ल्यू एस कोटा के से रिलेटेड टेन परसेंट रिजर्वेशन से रिलेटेड, इसको चैलेंज किया गया था। और जो आर्टिकल पंद्रह के अकॉर्डिंग हमने ई डब्ल्यू एस को ten percent E W S में टेन परसेंट रिजर्वेशन देने की बात करी थी, तो इसको रिविजिट करने के लिए एक कमेटी बनाई गई थी by the ministry of social justice and empowerment के द्वारा। और उस कमेटी में तीन पर्सन की कमेटी होगी और तीन मेंबर की कमेटी है जिसके हेड होंगे हमारे अजय भूषण पांडे जी। नेक्स्ट हम देखते हैं, बात करेंगे हम स्मृति मंधाना जी के बारे में। ठीक है, इनको एक ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के द्वारा, ग्यूवी का। देखिए ग्यूवी को जो Indian Institute of Technology Madras का एक स्टार्टअप है, क्या है स्टार्टअप, और क्या है वो ग्यूवी। ठीक है, इसकी, इसी का ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है क्रिकेट जो स्मृति मंधाना जी है। ठीक है, और इसको देखिए जब हम स्मृति मंधाना जी की बात करें तो हमने इसका नाम कहाँ सुना है, हमें ये कौन से स्पोर्ट्स से एसोसिएटेड है, ये क्रिकेट से एसोसिएटेड है। क्वेश्चन आ सकता है स्मृति मंधाना कौन से स्पोर्ट्स से एसोसिएटेड है, तो वो है हमारे क्रिकेट से एसोसिएटेड है। तो थोड़ा हम ओवरव्यू ले लेते हैं। देखिए जो संजय दत्त है, हमने क्या देखा कि अरुणाचल प्रदेश ने उन्हें गवर्नमेंट, उन्होंने क्या किया, अरुणाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने एम्बेसडर के लिए अपॉइंट किया है, जो क्या करेंगे, टूरिज्म को प्रमोट करेंगे और जो भी अरुणाचल प्रदेश में इश्यूज होंगे उनके अवेयरनेस को स्प्रेड करेंगे। और हम संजीव कौशल की बात करेंगे, वो क्या है, हमारे हरियाणा के न्यू चीफ सेक्रेटरी होंगे। संबित पात्रा क्या हुए हैं, अपॉइंट किए गए हैं इंडिया के टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के नए चेयरमैन के तौर पे। प्रवीण सिन्हा के बारे में हमने पढ़ा, पढ़ा था, तो उनको एक टॉप प्रवीण सिन्हा जी को अपॉइंट किया गया है इंटरपोल के मेंबर के तौर में। और इसके इन, और जो इंटरपोल है उसके नए प्रेसिडेंट हमारे कौन है, अहमद नसर अली रायसी जी है। ठीक है, जो कहा है से यूएई से रिलेटेड है। धनुष को क्या, धनुष के बारे में हम पढ़ा था, जो क्या है हमारे वो साउथ इंडियन एक्टर हैं और इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था फॉर किसके लिए, असुरन के लिए मिला था सिक्स ब्रिक फिल्म फेस्टिवल में। और विवेक जौहरी की बात करी थी, इनको अपॉइंट किया गया है न्यू चेयरमैन के तौर पर central board of indirect taxes और कस्टम के लिए। अंजू बॉबी जॉर्ज को अवार्ड, अवार्ड किया वुमेन ऑफ द ईयर के लिए इन वर्ल्ड एथलेटिक्स अवार्ड 2021 में। और गीता गोपीनाथ जो हमारी चीफ इकोनॉमिक्स थे, अब उनका प्रमोशन करके क्या कर दिया गया, उन्हें फर्स्ट डिप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया आईएमएफ का। अजय भूषण पांडे जी को क्या क्या ये लीड करेंगे पैनल को जो जो ईडब्ल्यूएस के क्राइटेरिया को रिविजिट करेंगे। स्मृति मंधाना जी को अपॉइंट किया गया ब्रांड एम्बेसडर ऑफ गुवी का, जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के द्वारा है, और एक गुवी क्या एक स्टार्टअप प्रोजेक्ट है Indian Institute of Technology Madras का। ठीक है, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, हमने मैंने जो टेन पर्सन इन न्यूज़ के बारे में बात कर रहे हैं तो ये चांसेस हैं कि एग्जाम्स में आ जाए तो प्लीज़। और देखिए यूपी की भी वैकेंसीज कभी भी आ सकती हैं, तो उसमें बहुत पूछा जाता है कि ये पर्सन किस चीज, इसका ब्रांड एम्बेसडर कौन था, ठीक है। तो इसको प्लीज़ आप नोट डाउन कर लीजिएगा अपनी कॉपी में। और अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और कोई भी क्वेरी है तो ऊपर दिए गए नंबर पे आप कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं। Thank you so much.